तो नमस्कार दोस्तों, आज 5 मई 2022 को Marico Ltd कंपनी ने अपने क्वार्टर फोर और एनुअल रिजल्ट्स को पब्लिश कर दिया है और आज की इस वीडियो में हम इन्हीं रिजल्ट्स को एनालाइज करेंगे कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी में क्या ग्रोथ आई है और कंपनी कैसा परफॉर्म कर रही है। उसके साथ साथ कंपनी ने एनुअल रिजल्ट्स भी पब्लिश किए हैं और हम उनको भी चेक करेंगे। <clears throat> दूसरा दोस्तों आपको बता दें, अगर किसी भी कंपनी में आप अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं या आपने अपना पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है तो उस कंपनी के बिजनेस के बारे में आपको डिटेल नॉलेज होनी चाहिए कि कंपनी का क्या बिजनेस है, कैसा चल रहा है, कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट्स कैसे आ रहे हैं, जिससे हम एक इन्फॉर्म डिसीजन ले सकें कि हमें कंपनी के साथ इन्वेस्ट करना है या नहीं करना है। और किसी भी कंपनी के क्वार्टरली और एनुअल रिजल्ट्स को चेक करके हम बड़े आसानी से पता कर सकते हैं कि कंपनी का बिजनेस कैसा चल रहा है। अब अगर हम बात करें कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स की, तो मार्च 2022 का जो क्वार्टर एंड हुआ है उसमें हम सबसे पहले चेक करते हैं कंपनी के रेवेन्यू। तो इस क्वार्टर में जो कंपनी के रेवेन्यूज हैं वो आए हैं 1686 करोड़ रुपए, जबकि पिछले क्वार्टर में जो दिसंबर 2021 का क्वार्टर था उसमें थे 1855 करोड़ रुपए। तो इस हिसाब से देखें तो इस क्वार्टर में कंपनी के जो रेवेन्यूज हैं वो 9% कम हुए हैं। ऐसी बात करें कंपनी की टोटल इनकम की, तो इस क्वार्टर की जो कंपनी की टोटल इनकम आ रही है वो आ रही है 1812 करोड़ रुपए, जबकि पिछले क्वार्टर में थी उन्नीस सौ उनतीस करोड़ रुपए और यहाँ पे भी कंपनी को 6% का डिक्लाइन आया है। ऐसे अब अगला पैरामीटर चेक करते हैं तो वो है कंपनी का प्रॉफिट बिफोर टैक्स। और इस क्वार्टर में कंपनी का प्रॉफिट बिफोर टैक्स आ रहा है 341 करोड़ रुपए, जबकि पिछले क्वार्टर में था ये तीन सौ उनतालीस करोड़ रुपए। यहाँ पे कंपनी को थोड़ी सी 1% की मार्जिनल ग्रोथ मिली है। वहीं हम कंपनी का अगर चेक करते हैं नेट प्रॉफिट या प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, तो इस क्वार्टर का कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ रहा है 293 करोड़ रुपीस, जबकि पिछले साल में था ये 278 करोड़ रुपीस और यहाँ पे 5% की कंपनी को ग्रोथ मिली है। ऐसी बात करें कंपनी के अर्निंग पर शेयर की, तो इस क्वार्टर की अर्निंग पर शेयर आ रही है दो रुपये सत्ताईस पैसे, जबकि पिछले क्वार्टर में थी दो रुपये पंद्रह पैसे और इसमें कंपनी को 6% ग्रोथ मिली है। तो इस तरह से अगर कंपनी के क्वार्टरली देखते हैं तो कंपनी के रेवेन्यू जरूर कम हुए हैं, लेकिन कंपनी ने फिर भी अपना प्रॉफिट में ग्रोथ दिखाई है। दूसरा आपको बता दें, सारी एफएमसीजी कंपनीज में थोड़ा सा प्रॉफिट को लेकर इशू आ रहा है, क्योंकि कंपनी सारी कंपनीज के इनपुट कॉस्ट इंक्रीज हुए हैं इन्फ्लेशन की वजह से, सारे जो रॉ मटेरियल के जो है वो प्राइस कहीं ना कहीं इंक्रीज हुए हैं, इसलिए कंपनी के प्रॉफिट्स में जो है थोड़ा फर्क पड़ रहा है। तो अभी तक तो बात हो गई, हमने देख ली कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स। अब हम देखें कंपनी के एनुअल रिजल्ट्स। तो एनुअल रिजल्ट्स देखें तो कंपनी का जो मार्च 2022 का साल खत्म हुआ है, इसमें सबसे पहले हम चेक करते हैं रेवेन्यू। तो इस साल जो कंपनी के रेवेन्यू आए वो है 7,500 करोड़ रुपए, जबकि पिछले साल जो मार्च 2021 का साल खत्म हुआ था उसमें कंपनी के जो रेवेन्यू थे पूरे साल के वो थे छः हज़ार तीन सौ सैंतीस करोड़ रुपए। और इस साल कंपनी ने 18% की ईयर ऑन ईयर की बहुत ही बढ़िया ग्रोथ दिखाई है रेवेन्यू के अंदर डबल डिजिट में।
ऐसी बात करें कंपनी की टोटल इनकम की, तो इस साल की जो कंपनी की टोटल इनकम आ रही है वो है सात हज़ार आठ सौ सत्तावन करोड़ रुपए, जबकि पिछले साल थी छः हज़ार छः सौ तिरासी करोड़ रुपए और इसमें भी सेम अट्ठारह परसेंट कंपनी को ग्रोथ मिली है। इस बार बात करें कंपनी के प्रॉफिट बिफोर टैक्स की, तो इस साल का जो कंपनी का प्रॉफिट बिफोर टैक्स आया है वो है चौदह सौ तेरह करोड़ रुपए, जबकि पिछले साल में था तेरह सौ ग्यारह करोड़ रुपए और इसमें कंपनी को आठ परसेंट की ग्रोथ मिली है। ऐसी बात करें कंपनी के प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की, तो इस साल का जो कंपनी का प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आ रहा है वो है ग्यारह सौ तिरसठ करोड़ रुपए, जबकि पिछले साल में ग्यारह सौ छः करोड़ रुपए था और इसमें भी कंपनी को पाँच परसेंट की अच्छी खासी ग्रोथ मिली है। ऐसे हम देखें कंपनी के अर्निंग पर शेयर, तो इस साल का जो कंपनी का अर्निंग पर शेयर है वो है नौ रुपये एक पैसे, जबकि पिछले साल में आठ रुपये छप्पन पैसे था और इसमें भी कंपनी को पाँच परसेंट की ग्रोथ मिली है। तो अगर कंपनी के ओवरऑल फाइनेंशियल देखते हैं तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी देखें तो कंपनी के रेवेन्यू जरूर कम हुए हैं, लेकिन अपनी प्रॉफिटेबिलिटी को मैनेज कंपनी अच्छे से कर पाई है। ऐसे हम देखें ईयर ऑन ईयर पे तो कंपनी के यहाँ पे रेवेन्यूज भी इंक्रीज हुए हैं और कंपनी के प्रॉफिट भी इंक्रीज हुए हैं, जिसके देख के हमें क्लियर पता लगता है कि कंपनी हर साल जो है ग्रोथ दिखा रही है और यही अच्छी कंपनी की पहचान होती है कि ठीक है इन्फ्लेशन है, सब चीज़ें हैं, लेकिन फिर भी अपनी प्रॉफिटेबिलिटी को और रेवेन्यू कंपनी इंक्रीज कर पा रही है। तो इसी से हमें एक अच्छी मैनेजमेंट और एक अच्छी कंपनी का पता चलता है। तो इस तरह से कंपनी के रिजल्ट्स के बारे में आपको डिटेल नॉलेज दे दी है। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.